नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। बड़ी भर्ती का बड़ा धमाका हो गया है साथियों। पुलिस के बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पदों पर भर्ती अब तक की सबसे बड़ी प्रदेश पुलिस भर्ती होने जा रही है। इसके अलावा HSSC CET की क्या बड़ी अपडेट है या क्या बड़ी खबर है वो भी आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। तो चलिए साथियों, वीडियो को विस्तार से देखते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हरियाणा की छोटी बड़ी भर्तियों से रिलेटेड जानकारी दी जाती है। हरियाणा के अलावा भी आज एक बड़ी भर्ती की अपडेट आप तक पहुंचाई जाएगी। तो चलिए अपडेट देख लेते हैं। साथियों, ये पुलिस भर्ती की जानकारी के बाद आपको एचएससी भर्ती की क्या अपडेट है सीईटी का वो भी दिखाएंगे। उससे पहले ये देखना बहुत ज़रूरी है, बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे सिपाहियों की होगी सीधी भर्ती। UP पुलिस की ये भर्ती है और प्रदेश पुलिस के इतिहास में सबसे बड़ी भर्ती होने वाली है। साथियों, ये जानकारी हम ज़्यादातर हरियाणा की भर्तियों की जानकारी देते हैं, लेकिन ये जानकारी हरियाणा वालों के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पदों पर भर्ती है, तो आप भी अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। आपका भी UP पुलिस में सिलेक्शन हो सकता है। और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जब भी जल्दी ही इसके लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे जाएंगे, जब भी आवेदन मांगे जाएंगे पूरी इन्फॉर्मेशन विस्तार से आपको बताई जाएगी। 25 लाख तक आवेदन आने की उम्मीद जताई जा रही है। इसके अलावा इसका एग्ज़ाम है वो हाइब्रिड मोड पर कराने की तैयारी की जा रही है। नकल माफिया और सोल्वर गैंग की सेंधमारी से बचने के लिए यह कवायद की जा रही है। साथियों, ऑफलाइन एग्ज़ाम के बाद ऑनलाइन करवाने के जब यूपी विभाग ने या जो आयोग है उसने सोचा, तो साथियों ऑनलाइन एग्ज़ाम आपको पता है कैसे हैक किया जाता है, उससे बचने का अब एक नया तरीका है हाइब्रिड मोड। क्या है तरीका ये देखिए। हाइब्रिड मोड में अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन मांग लिए जाएंगे। इसके बाद लिखित परीक्षा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से कराई जाएगी। यानी कि वो कैसे, कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर तो कैंडिडेट को पेपर दिखेगा और उस पेपर का आंसर है वो ओएमआर शीट के ऊपर देना होगा, यानी कि ऑफलाइन तरीके से आंसर देना होगा, ऑनलाइन तरीके से आपको एग्जाम दिखेगा। इसके लिए परीक्षा केंद्रों की संख्या बढ़ाने के साथ साथ परीक्षा की अवधि को भी बढ़ाया जाएगा। और साथियों, इसमें अगर कंप्यूटर हैक भी होता है तो बाहर बैठे कैंडिडेट या हैक करने वाले कैंडिडेट हैं वो आंसर नहीं दे पाएंगे। आंसर क्योंकि ओएमआर पर देना है, ना कि ऑनलाइन तरीके से कंप्यूटर पर देना होगा। तो इस खेल से बचने के लिए हाइब्रिड मोड पर यह परीक्षा करवाई जाएगी। अगर इस भर्ती की आप पूरी इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो नेक्स्ट वीडियो बनाकर आपको विस्तार से जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी कि एग्ज़ाम प्रोसेस क्या रहेगा, यानी कि एग्ज़ाम का सिलेबस क्या रहेगा और एज क्या रहेगी, क्या इसमें फ़िज़िकल है, कब तक आवेदन आने की उम्मीद है, पूरी इन्फॉर्मेशन विस्तार से बता दी जाएगी। फिलहाल साथियों बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पदों पर जो भर्ती आ रही है, इसी की जानकारी आप तक पहुंचानी थी, जो बेहद ज़रूरी है। जो युवा कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर अपनी किस्मत आजमा सकते हैं और सिलेक्शन पा सकते हैं। HSSC की बड़ी अपडेट ये है साथियों कि मैसेज आने शुरू हो गए हैं। जो एक और दो जुलाई को एग्ज़ाम है उनके मैसेज आने शुरू हो गए हैं साथियों। Dear candidate, you have been shortlisted to appear in written exam of group C for group number बाईस। You may download your admit card अट्ठाईस छः दो हज़ार तेईस, यानी कि अट्ठाईस छः दो हज़ार तेईस को आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और ग्रुप नंबर बाईस के लिए आप एलिजिबल हैं। तो ये मैसेज साथियों आने शुरू हो गए हैं। अगर किसी कैंडिडेट के पास मैसेज नहीं आया है और जो कट ऑफ जारी की जाएगी उस कट ऑफ से या उस कट ऑफ में आता है साथियों, पहली बात तो ये है कि फ़िलहाल एक और दो जुलाई के लिए कट ऑफ की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जितने भी कैंडिडेटों ने फॉर्म अप्लाई किया था उन कैंडिडेटों का एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। अगर आपके पास मैसेज नहीं आया है तो आज साथियों मैसेज आ जाएगा, क्योंकि कल रात से ये मैसेज आने शुरू हो गए थे। अगर आज भी मैसेज नहीं आता है तो आप HSSC ऑफिस में संपर्क कर सकते हैं। तो ये बड़ी अपडेट थी साथियों जो आप तक पहुंचानी थी। ऐसे ही बेहतरीन अपडेट के लिए चैनल के साथ बने रहें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।